ये कुछ रास्ते हैं भाई पांग के, ये देख रहे हो पूरा मुट्ठी नहीं बंद हो रहा भाई। कहा जाता है यार रात में ना उसका भूत वूत यहाँ पे घूमता है। वो भाई ज्यादा ही गिर गया बाहर। ये देखो ये बड़ी बड़ी दीवार है भाई। ये देखो भाई कितना सा गैप है और यहाँ से गाड़ियां एकदम पास हो रही है भाई। हाइट ज्यादा नहीं है भाई, खतरनाक ज्यादा है। ये है सूरजताल, एक्सट्रीम होगा फिर वो पांग से लेके दिल्ली। पता नहीं किसको फोन कर रहा है, लूट तो नहीं लेगा मुझे।
आराम से जाना भैया।
ठीक है भैया, बाईस घंटे में ladakh से Delhi, Rahul Pandey vlogs.
Hello friends, good morning. ये है मेरा zanskar और ladakh सीरीज़ का डे सेवन। अभी मैं हूँ पांग में। कल हम निकले थे यार हानले से और तकरीबन बहुत गाड़ी चलाई यार, दो सौ से ऊपर। रात में भी काफ़ी चलाई हमने डेवरिंग के बाद, तकरीबन पैंतालीस किलोमीटर। रिस्क लेना रात में राइड करना सेफ नहीं है, तो रात में यहीं पे पांग में ही रुक गए थे। ये कुछ बहुत छोटा सा इलाका है देखो पांग का, चार पांच यहाँ होम स्टे हैं, रेस्टोरेंट है, उन्हीं होम स्टे में हम देखो यहाँ पे रुके हुए हैं। ये हमारी दोनों बाइकें, ये एक रूम हमने लिया हुआ था, ये हज़ार रुपये में हमें पड़ गया था, पाँच पाँच सौ डिवाइड हो गया मेरे और किरण के बीच में। बस ऐसे काम चला हुई है, ज़्यादा अच्छा है नहीं, हमें बस रात काटनी थी तो हमने काट ली। फिलहाल अभी हम निकल रहे हैं, आज ट्राई मारेंगे आज दिल्ली पहुंच जाएं। अभी छः बज रहे हैं, यहाँ से manali दो सौ किलोमीटर है अभी, उसके बाद साढ़े पाँच सौ किलोमीटर दिल्ली है। तो देखते हैं यार दिल्ली का ट्राई करेंगे, लेकिन जहाँ तक हो पाएगा, जहाँ शाम होगी उसके बाद ही डिसाइड होगा कि यार कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना है।
यहाँ से सरचू है पिचहत्तर, उसके बाद आएगा जिस्पा, उसके बाद आएगा manali. तो पांग और सरचू के बीच में आएगा नकीला पास और लाचुंगला पास। ये दो पासेस आएंगे पांग और सरचू के बीच में, जिनकी हाइट तकरीबन तकरीबन पंद्रह हजार फीट के आसपास है। और उसके बाद आएगा एक बेहद खूबसूरत पास जो कि आएगा सरचू और जिस्पा के बीच में, जिसका नाम है बारालचला पास। तो वहाँ पे चांसेस हैं वाटर क्रॉस मिलने के, लेकिन देखा जाएगा जो होगा। अभी पांग के बाद थोड़ा सा यार रास्ता खराब मिल सकता है, बीस तीस किलोमीटर ऐसे ही। आज कोशिश है manali तो खैर पहुंच ही जाएंगे, ये तो एकदम गारंटी है। बाकी वक्त का कुछ नहीं पता भाई कब क्या होगा। ये पूरा हमने डिसीजन लिया है कि भाई manali तो पहुंचना ही है, तो दिल्ली का कोशिश कर सकते हैं, नहीं तो हम देखेंगे रात जहां होगी वहीं रुक जाएंगे। ये कुछ रास्ते हैं भाई पांग के, थोड़ा सा ऑफ रोड मिलेगा आपको।
पांग के बाद जो पहाड़ आ रहे थे ना, उनको तो मैं अंडर एस्टिमेट कर रहा था भाई। पथरीले पहाड़ है, खूबसूरत नहीं है, लेकिन व्यू उनका बड़ा अच्छा है भाई। आगे तो और डरावना सा हो जाएगा ऐसा लग रहा है मेरे को। और यहाँ पे ना बहुत छोटे छोटे पुल है और सारे पुल ना टूटे फूटे हुए हैं, ये खड़खड़ फड़फड़ कर रहा है, उसी के ऊपर से आपको जाना है। स्टील की ना चादर लगी हुई है बस, और वो अलग अलग है, जॉइंट भी नहीं है, बस पुल के ऊपर वो रखी हुई है ढांचे की तरह, उसी के ऊपर से आपको क्रॉस करना पड़ेगा। ये देखो व्यू भाई खतरनाक होता जा रहा है। तो अब तो बस मन में एक ही चीज है भाई, जल्दी से हाईवे आ जाए। व्यू देखो भाई, व्यू देखने के साथ साथ यहाँ पे ध्यान भी देना भाई, नीचे पता चले व्यू के चक्कर में नीचे चले जाए। आप व्यू देखो, मैं नीचे देख रहा हूँ। इस पांग वाले रास्ते को जितना भी मैं लाइटली ले रहा था ना कि ऐसे ऐसा ही होगा, पार हो जाऊंगा, अभी बीस तीस किलोमीटर खराब होगा, ये उतना ही ज्यादा खतरनाक निकल रहा है भाई। मेरे हाथ एकदम जम रहे हैं अब। ये वाले ग्लव्स ना कभी मत लेके आना ladakh, ये कोई फायदा नहीं है, ये गर्मियों के मतलब के हैं, इसको बिल्कुल मत ले आना। मेरे को लगा चल जाएगा यार, इतनी ठंड थोड़ी होगी, लेकिन देख रहे हो यहाँ बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है ये। एक बात और बताता हूँ, ये है नेशनल हाईवे, लेह manali वाला हाईवे है ये, समझ रहे हो। कुछ किलोमीटर इसके खराब हैं, बाकी तो टिच मिलेगा ऐसा लोग कहते हैं। आगे हमें नहीं पता भाई कैसे मिलेगा कैसे नहीं मिलेगा। लोग ऐसा बताते हैं लेह manali हाईवे बहुत ही खूबसूरत है, रोड भी बहुत अच्छे हैं, लेकिन ये पांग वाला पार्ट थोड़ा तीस चालीस किलोमीटर ऐसे ही मिलेगा खराब सा। इतनी मेहनत के बाद भैया लाचुंगला पास आ चुके हैं, सोलह हजार छह सौ सोलह फीट। देखो ठंड इतनी है ना भाई यहाँ, यहाँ रुकने का कोई वो नहीं है भाई। हाथ इतने ज्यादा, ये देख रहे हो पूरा मुट्ठी नहीं बंद हो रहा भाई। लाचुंगला पास और एक नकीला पास भी आएगा शायद। आसान नहीं है भाई ये, मैं तो बहुत हल्के में ले रहा था। लेह manali हाईवे, लेह manali हाईवे, ये सारे पासेस उसी लेह manali हाईवे के ऊपर ही है, उसी पासेस से होकर ही गुजरता है ये हाईवे। अभी हम लाचुंगला पास से नीचे उतर के यहाँ पे रुके थे, यहाँ पे चाय बिस्किट खाया हमने और थोड़ी देर रुके, और फिर आगे देखो वो वाला जो पहाड़ दिख रहा है वो है नकीला पास। उसके बाद आएगा सरचू, वहां से थोड़ी ठंड कम हो जाएगी, ऐसी जानकारी मिली है भाई। अब देखो कितना सच है कितना नहीं। चले, ऐसा लग रहा है ट्रक का स्टॉप है, सारे ट्रक वाले यहीं रुक के अपना दाना पानी खा रहे हैं भैया। यह है नकीला पास। नकीला पास चढ़ने की कोशिश करते हैं और चढ़ना ही पड़ेगा, कोशिश क्या चढ़ना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है। ठंड बहुत है यार, हल्की हल्की देखो धूप निकल रही है।
ये है जी नकीला पास पंद्रह हजार पाँच सौ सैतालीस। ठीक है जी, अपनी शाइन ने देखो कितने सारे पासेस पार कर लिया भाई। यहाँ रुक नहीं रहे हम, ठंड बहुत ज्यादा है, बस आपको दिखाने के लिए मैंने कैमरा ऑन किया था। अभी हम एक शॉर्टकट लेने वाले हैं। सेफ है, ज्यादा डाउन नहीं रहने तो आ जाओ। ऐसे शॉर्टकट ना आपको बीच बीच में बहुत सारे देखने के लिए मिलेंगे, तो आप लालच में मत आ जाना कि डिस्टेंस कम हो जाएगा, सेफ रहेगा तभी लेना। हमने भी उमलिंगला जा आते समय बहुत सारे शॉर्टकट लिए थे, लेकिन वो सेफ थे, ये वाला सेफ नहीं है इसलिए हमने नहीं लिया। हमने सोचा था कि ले लेंगे लेकिन सेफ नहीं है ये। कोई बात नहीं, दो मिनट और लग जाएगा इधर से, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से स्टार्ट हो जाता है गाटा लूप्स। ये है भाई गाटा लूप्स। इसमें देखो कई सारे लूप्स बने हुए हैं ना, वो देखो एक यहाँ से ये जाएगा और यहाँ से ये देखो कई सारे लूप्स ऐसे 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 ऐसे
कई सारे होते हैं। इन्हीं को यार गाटा लूप्स बोलते हैं, ठीक है। और कहीं कहीं इन्हें हेयर पिन बेंच भी बोलते हैं। तो चलो अब गाटा लूप्स की सैर करते हैं। पूरा तो नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि बहुत बड़ा है, बहुत दूर तक है। अभी मेरी बैटरी खत्म हो गई थी, मैं शूट कर रहा था तो तो थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ।
जहाँ से मैं आपको वीडियो में बता रहा था ना कि ये गाटा लूप्स है, वहां से बल्कि सही दिख रहे थे। अभी मैं इसके अंदर से जा रहा हूँ ना गाटा लूप्स के अंदर से, तो ये ना ये बैंड काफी दूर दूर है, तो ना ऐसे पता नहीं लग रहा कि ये गाटा लूप्स है कि भाई हेयर पिन बैंड है, जल्दी जल्दी घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है, ये पता नहीं लग रहा है। ऊपर से साफ एकदम पता लग रहा था कि यार ये गोल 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 करके रास्ता है, और यहाँ से ना पता नहीं लग रहा है, यहाँ से काफी दूर दूर है। गाटा लूप्स की एक और स्टोरी है। कहा जाता है ना कि यहाँ पे ना एक ट्रक वाला था, वो जा रहा था, ट्रक वाला था या ट्रैवलर था यार मैं श्योर नहीं हूँ, वो जा रहा था ना, उसको यहाँ पे ना पानी नहीं मिला था, तो पानी की वजह से उसकी डेथ हो गई थी। तो कहा जाता है यार रात में ना उसका भूत वूत यहाँ पे घूमता है। हम चलते हैं भैया यहाँ से। यहाँ कई लोग ना यहाँ पानी की बोतल फेंक के जाते हैं, हमारे पास एक ही बोतल है, हम फेंक देंगे तो हम ही मर जाएंगे। चलो फिलहाल यहाँ से चलते हैं भाई, ठीक है। भूत वूत की कहानी पहाड़ों में शोभा नहीं देती। <laughs> निकल लो इधर से। और सोचो रात में इधर से आना हो और ये इसकी स्टोरी हमें पता हो, <laughs> फिर देखा कितना डर लगेगा ना। <laughs> और जो गाटा लूप्स था ना यार, वो टोटल थे इक्कीस लूप्स, और ये जो हाइट है ये तेरह हजार फीट के ऊपर है गाटा लूप्स। और मुझे तकरीबन यार आधे घंटा पैंतीस मिनट लग गए इसको क्रॉस करने में। जब भी थोड़ी स्पीड बढ़ाओ एक लूप आ जाए, जब भी थोड़ी स्पीड बढ़ाओ फिर दूसरा लूप आ जाए, तो ऐसे करते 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 आधा पौना घंटा लग गया। manali यहाँ से अभी दो सौ पच्चीस किलोमीटर है और सरचू तीन किलोमीटर है। वो सामने जो टेंट वगैरह लगे हुए हैं ना, मेरे ख्याल से तीन किलोमीटर वही होगा सरचू। अभी कई सारे बाइकर्स जा रहे हैं लेह की तरफ। तो ये है भैया सरचू। यहाँ पे आपको रहने के लिए देखो टेंट वगैरह मिल जाएगा, और ठंड लेकिन बहुत ज़्यादा लगेगी आपको यह, क्योंकि बगल में देखो पहाड़ देखो किस तरीके के हैं। ये देखो बाइकर्स भी यहाँ पे रुके हुए हैं, सारी फैसिलिटी मिलेगी यहाँ, बहुत सारे टेंट है भाई, और खाने के लिए भी मिल जाएगा आपको, रहने के लिए भी मिल जाएगा। लेकिन ठंड बहुत तेज लगेगी क्योंकि बर्फ वाले पहाड़ पीछे ही है एकदम। सरचू के बाद देखो ये बन रहा है भाई पुल, इसी में से लेह manali वाली बस जाती होगी क्या? बड़ा खतरनाक सा है तो। ओ भाई तो ये तो लग रहा है फिसलने वाला है। ओ भाई लग रहा है भाई इधर तो सब गीला गीला कार्यक्रम होने वाला है। कोई बात नहीं, धीरे धीरे चलते। चलो भाई निकल गई, आगे का आगे देखेंगे। ये बड़े बड़े देखो पत्थर गड़े हुए हैं रास्तों में कि आओ बारह लक्ष पास दिखाता हूँ तुम्हें। <laughs> स्टॉप फॉर चेकिंग, यहाँ चेकिंग चलेगी भैया।
गाड़ी number क्या नाम है?
D L three S Rahul Kumar Pandey.
कब गए थे यहाँ से?
मैं zanskar होके गया था, ले ले से आ रहा हूँ, हानले होते हुए। इस वाली चेकिंग के बाद यार हम पार कर चुके हैं ladakh की टेरिटरी, अब आ चुके हैं लाहौल एंड स्पीति में। पारालचला, जिस्पा, दारचा, ये सारी चीजें लाहौल एंड स्पीति के अंदर आती हैं। अभी यार यहाँ पे हम रुके हैं, थोड़ा सा अपना ये जो पेट्रोल वाला डिब्बा है ना, ये टैंक में डाल लेते हैं, थोड़ा हमारा लोड भी कम हो जाएगा और पेट्रोल भी खत्म ही होने वाला है लगभग, क्योंकि यार अब चढ़ाई आने वाली है बारह लचला की, थोड़ा गाड़ी हल्की कर देते हैं। ये लिया था मैंने पेट्रोल केलोंग में, पूरी जर्नी में पेट्रोल पंप जहाँ मिलता गया वहाँ पे मैंने पेट्रोल पंप से ही पेट्रोल लिया था, इसका यूज नहीं किया। अब पेट्रोल पंप मुझे सौ किलोमीटर मिल जाएगा तो इसका कोई काम लगेगा नहीं। अभी ट्रिप खत्म नहीं हुई भाई, रस्सी रख लेते हैं, काम आ सकती है। आओ भैया तुम्हारा मुहूर्त करें, तुम केलोंग से मेरे साथ हो जर्नी में। डाले कैसे ऐसे, वो भाई ज़्यादा ही गिर गया बाहर, पूरी टंकी पे आ गया। कोई बात नहीं, साफ कर लेंगे हम। बारह लचला पास ना थोड़ी हाइट पे है, इसलिए बोलते समय ना थोड़ा हाँफ रहा हूँ मैं। चलो जी फाइनली तुम्हारा भी काम हो ही गया। चलो मैं टंकी साफ कर लूँ जरा, टंकी के ऊपर गिर गया। अब यहाँ कुप्पी नहीं ना मेरे पास कि मैं कुप्पी लगा के डाल दूँ। बारह लचला पुल यहाँ से देखो चौदह किलोमीटर है, और ये जो सामने पुल जा रहा है ना, ये नया पुल बन रहा है, और ये डाइवर्जन दे रखा है इन्होंने नीचे से। जब ये नया पुल तैयार हो जाएगा तो डायरेक्ट ऊपर कनेक्ट हो जाएगा वहाँ। अभी तो डाइवर्जन के जरिए हमें जाना पड़ रहा है यहाँ से, तो आप लोग भी आओ तो इस बात का जरा ध्यान रखना। ये देखो भाई रास्ते बड़े खराब है, लेकिन यार एक बार बारह लचला ये पार हो जाए ना, उसके बाद शायद अच्छे रास्ते हो। मेरी मेहनत अगर अच्छी लग रही है तो यार जरा प्यार दिखाओ यार, वीडियो को पूरा देखो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ जो जाना चाहते हैं ladakh वगैरह। ये मिली है भाई बारह लचला की पहली वाटर क्रॉसिंग। देखते हैं भाई इसके अंदर से हम पार हो जाएंगे क्या। पानी के अंदर जूते चले तो गए, लेकिन वाटरप्रूफ जूते हैं तो उतना असर किया नहीं उसने, उतना ऊपर पानी था भी नहीं। यह है बारह लचला पास का कहर। अब देख लो धीरे धीरे यहाँ से वाटर क्रॉसिंग स्टार्ट होगी। अब ये वैसा पास लग रहा है मुझे जैसे चांगला पास पे चढ़ाई थी ना, वैसा लग रहा है। कोई बात नहीं, पार हो जाएगा धीरे धीरे। यहाँ आसपास बर्फ है ना, इसलिए ठंड ज्यादा हो रही है और कोई दिक्कत नहीं है। हमारी गाड़ी उमलिंगला भी चढ़ सकती है तो ये भी चढ़ी जाएगी। यहाँ पे एक क्रॉसिंग है, लोग यहाँ पे देखो वाटर क्रॉसिंग कर रहे हैं भाई। ओहो बड़ी वाटर क्रॉसिंग है। हल्के से जूते भी गीले हो गए, अंदर चला गया पानी। बारह लचला पास ऐसे ही नहीं कहते इसे। इतने सारे ट्रक क्यों खड़े हैं भाई, जाम वाम तो नहीं लग रहा? लगना नहीं चाहिए भाई जाम, टाइम बहुत कम है अपने पास। भाई एक जे सी बी नीचे गिरी पड़ी है। चलो आगे कहीं यार फोटो वोटो खींचते हैं थोड़े, तब तक देखते हैं क्या माजरा है। कुछ तो माजरा है बाबा।
अभी यार हम खड़े हैं बारह लचला पास पे, और आगे देखो कुछ कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, इसलिए यहाँ पे ये सारे ट्रक भी खड़े हैं। और ये भाई साहब जा रहे हैं पता नहीं कहाँ आगे, उनको दिख नहीं रहा है भाई। ये सारे ट्रक खड़े हैं तो मैं भी खड़ा हो जाऊँ। आगे जाके पता नहीं क्या निकालेंगे क्या गाड़ी है। वहाँ पे देखो कुछ काम चल रहा है, इसलिए यहाँ पे सारी गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। यहाँ पे देखो कुछ इस तरीके के हैं नज़ारे भाई, मज़ेदार एकदम।
Few moments later.
Bike तो आगे निकली जाएगी ऐसा लगता है, इसलिए चलो यार आगे चलते हैं। क्योंकि किरण अभी मेरे पीछे से आया था, वो आगे निकल के जा चुका है भाई। मेरे को लगा यार ज्यादा ही तगड़ा कोई दिक्कत है, लेकिन ऐसा लग नहीं रहा, बाइक निकल रही है।
ये देखो, ये बड़ी बड़ी दीवार है भाई बर्फ की, लोग उंगली कर रहे हैं भाई इसमें। देख रहे हो किस तरीके का है भाई यहाँ, बहुत ही ज्यादा ऑफ रोड। ये देखो भाई यहाँ काम चल रहा है एकदम। यहाँ भाई भी सामने से आ गए। यहाँ पे बर्फ साफ कर रहे हैं, बर्फ थोड़ी नीचे आ गई है रोड से, गाड़ियां और ट्रक वगैरह सही से आने जाने में ना दिक्कत होगी। बाइक के लिए कोई दिक्कत नहीं है, मैं तो खामखा वैसे खड़ा हो गया था। चलो इसी बहाने फोटो वगैरह भी खींच ली हमने। ओ भाई इतने बड़े पासेस पे देखो, इतने भारी भारी गाड़ियां खड़ी हुई है यहाँ।
दो मिनट भैया, तीन चार गाड़ियाँ आ रही है।
दोस्त आ तो जाएगी, खड़ी कहाँ होगी आगे?
नहीं वो निकलेंगे ना वहां से, निकलते हैं सब।
बहुत ही शॉर्ट गैप है, बड़ी बड़ी गाड़ियां नहीं निकल पाएगी ज्यादा। देखो ये देखो भाई कितना सा गैप है, और यहाँ से गाड़ियां एकदम पास हो रही है भाई।
क्यों आई ना।
आगे कोई गाड़ी ना हो हम भी पास हो जाते हैं भाई यहाँ से। बहुत ही खतरनाक है भाई, बहुत ही खतरनाक चीजों में हाथ डाल दिया आज। <laughs> बारह लचला, हाइट ज्यादा नहीं है भाई, खतरनाक ज्यादा है। चारों तरफ बर्फ ही बर्फ है और ये पानी पूरा बर्फीला ही है। एकदम कट टू कट निकल रहे हैं भाई लोग यहाँ आगे, और अटक भी लग रहा है। मेरी तो जाने दो, मेरी तो छोटी सी नन्ही सी प्यारी सी बाइक है। देख लो बर्फ का पानी सारा बह बह के रोड पे आ रहा है। थोड़ा पीछे चलता हूँ नहीं तो छींटे ही मार देंगे तो। फिलहाल इस समय मैं निकल रहा हूँ यार बारह लचला पास से नीचे की तरफ, और काफी ज्यादा सही नज़ारे देखने को मिले यार। जब मैं उस ट्रैफिक के पास से और आगे आया ना, आगे और ज्यादा भीड़ मिली, लोग फोटो खिंचाने में, बर्फ से खेलने में लग रहे हैं भाई। ये है भाई देखो सूरज ताल, मैंने आपको पहले चंद्रताल दिखाया था, चंद्रताल के बाद देखो ये अभी दीपक ताल भी आएगा। ये है सूरज ताल, चंद्रताल स्पीति वैली में है। देख रहे हो क्या सही लग रहा है ना सूरज ताल। लेकिन यहाँ जाने का कोई सिस्टम, जाने के लिए ना वहां से होगा, वहां से उतर के नीचे। चलो फिलहाल देख तो लिया हमने सूरज ताल भी। फोटो वोटो इतनी खींच ली है ना भाई, अब अब मन सा भर गए <laughs> अब नहीं खींच रहे फोटो। ये देखो भाई अब इस तरीके के खतरनाक रोड, पीछे जाना पड़ेगा। रुक जा रुक जा, निकल तू ही निकल पहले। मैं बातों बातों में यार आगे ले गया था, लेकिन यहाँ पे एक बार में एक ही गाड़ी निकल सकती है, इसलिए वापस आना पड़ा मुझे। चलो हो जाता है यार बातों बातों में ऐसा। ये भाई साहब जो लेफ्ट में खड़े थे ना, ये भाई ऊपर देखते रहते हैं पत्थर तो नहीं गिर रहे, ये पत्थर गिरने वाला पॉइंट है एकदम, तो इसलिए यहाँ से एक बार में एक ही व्हीकल छोड़ते हैं वो, नहीं तो कहीं यहाँ ट्रैफिक वगैरह लग गया, ऊपर से पत्थर गिर गए तो आफत आ जाएगी। चलो भाई सूरज ताल को भी क्रॉस कर लिया हमने, चलते हैं भाई manali की तरफ, बढ़ते रहो।
देख लेते हैं ना, उसमें ज्यादा मेरे को पत्थर लग रहे हैं, ये ज्यादा वो वैसा लग रहा है, ये ज्यादा सही लग रहा है, देख लेते हैं वो भी।
इसमें पत्थर ज्यादा है भाई, वो भाई भी वहां जाके फंस गया है। चलो भाई क्रॉस तो करना ही है, चाहे जैसे, अब जूते तो गीले होने ही है भाई। हो गया क्रॉस भाई। हाँ हाँ हाँ, इन भाई की हेल्प करा देते हैं।
क्या हुआ? फर्स्ट गियर में रखो, थ्रोटल पूरा दे दो।
निकल गई, जूते पूरे गीले हो गए भाई। हाँ मेरे को लगा भाई कट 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 बोल रहा है, क्या टूट रहा है। सही है, कोई दिक्कत नहीं है। जय माता दी। हाँ
फंस गया था, उधर पत्थर है, इधर पत्थर नहीं है, लंबा है बस।
पेंगोंग गए थे?
मैं गया था दिल्ली से manali, manali से गया फिर zanskar होते हुए पदुम, पदुम से कारगिल ले, फिर पेंगोंग, फिर हानले, उमलिंगला पास, फिर इधर आगे।
अच्छा, zanskar गया। बहुत लंबा।
हाँ चढ़ा दी। अरे ये सब तो छोटे मोटे हैं जो वहां चढ़ गए तो। और ये सब कुछ भी नहीं है zanskar में, तो यहाँ तक बाइक डूबी है, यहाँ तक। चलो thank you.
ये मिले थे भाई एक लुड़की लुड़का, हस्बैंड वाइफ लग रहे थे ये। चलो थोड़ी बातें की, अच्छा लगा। उनकी बाइक के बारे में पूछा था, हम भी थोड़ी नई बाइक लेने वाले हैं यार, थोड़ा पूछ पूछ के थोड़ा नॉलेज लेते रहते हैं लोगों के एक्सपीरियंस क्या है उनके बारे में। ये थी Honda C V R S three fifty. जब बारालाचा पास से आप नीचे उतर आओगे ना तो ये कुछ ऐसी वाटर क्रॉसिंग मिलेंगी आपको। ओहो तो भाई बहुत भयंकर है। तो अंकल जी मेरी वीडियो बना रहे हैं भैया, बहुत भयंकर भाई, बहुत भयंकर। वो काफी दूर तक है ये ऐसे ही भाई, बहुत ठंडा पानी है। हाँ देख रहे हो कितना भयंकर है। फोर व्हीलर वाले तो मजे से जा रहे हैं। करीब करीब सौ मीटर है ये, और ऐसे ऐसे सौ मीटर जाना पड़ेगा। बहुत ज्यादा एनर्जी ले रहा है ये।
चलो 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 राहुल, बाकी गाड़ियां भी वेट कर रही हैं। ओ हो हो हो, ओए हो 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 हो, अरे बाप रे, बहुत भयंकर भाई राहुल पांडे, बहुत भयंकर पार कर लिया तुमने आज। चलो फिलहाल खत्म तो हो गया, अब लग रहा है जूते निकालने पड़ेंगे, बहुत ज्यादा गीला हो गया, थोड़ा निकाल के सुखा लेता हूँ। गीला हो गया, बहुत ठंड लग रही है यार, देख रहे हो? ओए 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 ओए, बहुत ठंडा है भाई, लग रहा है फ्रिज में से निकाला हो। कोई बात नहीं, इसको भी निकाल देता हूँ। ये तो सुन्न हो गया भाई, ये तो सुन्न हो गया मेरे पैर, पता नहीं लग रहा पैर है। हाँ देखो भाई, ये है मेहनत बाइक राइड की। ये सब करोगे, बनोगे राइडर? अब बनो। इसको अगर पूरा सुखा के पहनो तब तो बहुत सारा टाइम लग जाएगा, ऐसे पहनना पड़ेगा इसको। पैर सुन्न हो गए भाई एकदम। शाइन I love you, क्या क्या कारनामे कर दिए तुमने। आ, चलो इसको यार थोड़ा सुखाते हैं, फिर मिलता हूँ आपसे, ठीक है।
फाइनली <laughs> zanskar और ladakh कर लिया हमने यार। ladakh की कुछ प्लेसेस की है, कुछ अभी बाकी है, वो अगले ट्रिप में मारेंगे। और ये वही वाला क्रॉसिंग है जहाँ से आप zanskar के लिए एंटर करते हो। यहाँ से मैं जा रहा हूँ, ये ladakh वाला रूट है। यहाँ से अगर ये देखो शिंकुला चला जाता है, पदुम चला जाता है। ये अगर राइट ले लोगे तो यहाँ पे आप चले जाओगे भैया zanskar. हम जा रहे हैं manali. हमने ऑलरेडी चेकिंग करा रखी थी, करा के गए थे, इसलिए हमें नहीं रोका। जो यहाँ से जा रहा होगा ना उसकी एंट्री करता है वो। तो दारचा पहुंच चुके हैं भैया। manali पहुंचने में तकरीबन तकरीबन एक से डेढ़ घंटा लग जाएगा यहाँ से। दिन कितने जल्दी बीत जाते हैं ना। चौबीस तारीख को मैंने स्टार्ट किया था अपना zanskar राइड, और देखो आज है एक जुलाई दो हज़ार तेईस। अभी मैं पहुंच चुका हूं यार जिस्पा। एक चीज आपके साथ और शेयर करना चाहता हूँ, जैसे मुझे एक्सट्रीम पहाड़ों में जाके सही लगता है थोड़ा घूमना। जिन लोगों को मतलब एक्सट्रीम नहीं जाना है या थोड़ा सा मतलब हल्के फुल्के अपने पहाड़ देखे और दो तीन दिन में अपना बैक टू होम, ठीक है, उन लोगों के लिए यार जिस्पा यार मस्त जगह है। manali आओ, जिस्पा के नज़ारे देखो, यहाँ पे टेंट लगे मस्त, यहाँ पे रहो और काफ़ी ज़्यादा सही लोकेशन है। और ये manali से नज़दीक भी है, नब्बे किलोमीटर है manali से बस।
तीन घंटे की भयंकर राइड के बाद भाई पहुंच चुका हूं मैं अटल टनल। कहीं नहीं रोका मैंने तीन घंटे। और अटल टनल पे जो भीड़ लग रही है ना, मैंने सोचा यहाँ रुक रुकूंगा यार, थोड़ा रेस्ट करूंगा। तीन घंटे से लगातार बाइक चला रहा हूँ मैं। ओहो, सोचा यहाँ थोड़ी धूप वूप होगी, इस साइड धूप है, उस साइड हवा है, इस साइड लोग हैं। मन तो कर रहा है रुकने का, रुकू कहाँ, यहाँ रुक जाता हूँ थोड़ी देर। आ, दो मिनट दो मिनट। पुलिस वाले भी कह रहे हैं भाई निकल ले इधर से, किसी को रुकने नहीं दे रहे यहाँ। चलो भाई सीधा चलते हैं हम manali. अभी मैं कुल्लू पार कर चुका हूँ तकरीबन। फिर से मैंने तीन घंटे की राइड की है और इन तीन घंटों की कहानी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि मैं चलाने पे पूरा फोकस कर रहा था कि यार ज़्यादा से ज़्यादा डिस्टेंस मैं कवर कर पाऊँ। मेरे को लगा कि किरण manali की मार्केट में गया होगा अपना टोटी ऑयल ढूंढने के लिए। मैं चलते रहा चलते रहा, काफ़ी देर तक चला। manali मैंने क्रॉस कर लिया था और manali क्रॉस करते ही मैंने गन्ने का जूस पिया और मैगी बनवा रहा था, ऑर्डर दे दिया था मैंने। मैं बैठा था और मैंने किरण को देखा कि वो निकल गया फिर से। फिर मैंने सोचा यार मैं इस मैगी छोड़ के इसे अब तुरंत पकड़ने जाऊं या मैगी खाऊं। बहुत तेज भूख लगी थी मुझे इस समय, पांग से चले थे, कुछ नहीं खाया था तब से। तो मैंने मैगी बनवा के खाया नहीं, मैंने पैक करा लिया। मैं फिर पैक करा के फिर मैं किरण को पकड़ने में लग गया। मैंने कहा पकड़ लूंगा और चलते हैं। लेकिन वहां से निकलते निकलते भी तकरीबन दस मिनट बीत गए थे। दस मिनट में किरण एकदम हवा हो गया था, वो पकड़ में नहीं आया। तकरीबन मैंने आधा घंटा खूब गाड़ी भगाई, लेकिन वो मेरे को नहीं मिला। तो उसके बाद मेरे को भूख तो लगी थी बहुत तेज। मैंने एक जगह गाड़ी रोकी और अपनी मैगी खा ली। मैंने दो प्लेट्स भी ली थी, मैं सोचा कि मैं किरण के साथ शेयर करके खाऊंगा, लेकिन किरण मिला नहीं, तो मैं अकेले ही बैठ के, मुझे तो बहुत तेज भूख लगी थी, मैंने खा गया। उसके बाद मैंने सोचा चलो अब जहाँ मिलेगा मिलेगा, नहीं मिलेगा तो चला गया होगा और क्या। फिर मैं आगे चलने लगा चलने लगा। फिर आधे घंटे राइड करने के बाद मुझे अचानक किरण मिल गया और फिर उसके बाद उसने बताया कि उसे टोटी ऑयल मिल चुका था और उसके बाद अभी उसे कार्बोरेटर में कचरा है, तो वो मैकेनिक की तलाश में है। अभी हमने फिर प्लान बनाया कि यार आज कहाँ जाना है, तो कह रहा चंडीगढ़ चलते हैं। चंडीगढ़ यहाँ से तकरीबन तकरीबन है दो सौ दस किलोमीटर। तो दो सौ दस किलोमीटर के लिए अभी हमारे पास बज रहे हैं कितने, साढ़े पाँच। हो तो सकता है यार दो सौ दस किलोमीटर कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन अब इलाका है पहाड़ों का, जहाँ पे सुंदरनगर, बिलासपुर जैसे एरियो में ना थोड़े उबड़ खाबड़ रास्ते हैं और घुमावदार रास्ते हैं, तो इनमें दो सौ दस किलोमीटर करने का मतलब है बहुत बड़ी जंग। तो मैंने उससे बोला यार जहाँ तक हो पाएगा वहाँ तक चलते हैं, जहाँ रात हो जाएगी वहीं रुक जाएंगे, नहीं तो। उसने बोला ठीक है। हम दोनों ने एक दूसरे के नंबर एक्सचेंज कर लिए। हमारे पास नंबर नहीं था, मेन चीज़ ये था कि भाई हम पूछें। <clears throat> अभी एक मार्केट आई थी, मैं आपसे बात कर रहा था, मैंने ध्यान नहीं दिया कौन सी मार्केट थी वो, कोई बात नहीं, चलते रहते हैं। तो ये कुछ घटा था यार तीन घंटों में, बाकी चीज़ें चलती रहेंगी, देखते हैं कहाँ तक पहुँच पाते हैं। पेट्रोल भी भरा लिया जी हमने पाँच सौ रुपये का। पेट्रोल पंप वाले से मैंने पूछा चंडीगढ़ कितनी दूर है, कह रहा है दो सौ किलोमीटर। गूगल मैप में दिखा रहा है वन सिक्सटी एट। अभी हमने सुंदर नगर क्रॉस कर लिया भाई। अब बहुत ज़्यादा थकान हो रही है यार, सुबह से तकरीबन तकरीबन मैंने चार सौ किलोमीटर गाड़ी चला ली है पहाड़ों पहाड़ों में। ये तो एकदम रिकॉर्ड ही बन गया है। पांग से लेके अभी तक गाड़ी चलाए जा रहा हूँ चलाए जा रहा हूँ। अभी थोड़ी देर पहले ही रुका था यार, अब थोड़ी थकान सी हो रही है ना, तो वैसा रुकने का मन कर रहा है बस कि रुक जाओ अब। लेकिन अभी चंडीगढ़ पहुंचना है यार आज। निन्यानवे परसेंट तो यार ऐसा ही है कि यार चंडीगढ़ में रुक जाऊंगा और कल सुबह जाऊंगा दिल्ली। एक परसेंट ये भी है कि यार चलो दिल्ली चलते हैं, लेकिन वो एक ही परसेंट है, एक्सट्रीम होगा फिर वो। पांग से लेके दिल्ली इतना मेरे ख्याल से कोई करता नहीं है। पांग से लेके सरचू सत्तर किलोमीटर, सरचू से जिस्पा अट्ठासी किलोमीटर, जिस्पा से manali बानवे किलोमीटर, manali से फिर आया मैं हाँ कुल्लू, मंडी, सुंदरनगर। भाई बहुत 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 ज्यादा चार सौ किलोमीटर हो गए हैं। चलो अब जितना होता है खींचते रहते हैं, जहाँ से लगेगा ना भाई अब ना हो पाई हमसे, वहाँ फिर रूम ढूंढ लेंगे भाई। दस दिन बाइक चलाई है भाई, थकान तो होगी। फिलहाल अभी थकान को भी मैं एकदम पीछे छोड़ के बस चलाए जा रहा हूँ। थकान तो हो रही है लेकिन चला रहा हूँ बस। थोड़ी देर बाद फिर कहानी बताऊंगा आपको कि अभी क्या चल रहा है भाई।
Six and a half hours later.
ये है स्पीति वाली।
मेरा इस नाम से आएगी, वैसे सोनू नाम है मेरा।
अच्छा ठीक है, चलो चलते हैं दोस्त।
ठीक है भैया,
ठीक है चलो चलो दोस्त चलते हैं।
मिलेंगे फिर। ठीक है।
चले दोस्त, और कितनी दूर रहोगे साथ?
ओपरा लग गया, पानीपत तक तो है ही, और बाकी यादों में तो हमेशा ही है।
पानीपत। <laughs>
जब तक जान है तब तक साथ है।
वगैरह क्या चैनल वगैरह कुछ
हाँ हाँ, rahul pandey vlogs.
यादें हमेशा ताजा रहेंगी। ये हमने एक बहुत अच्छा लंबा सफर,
हाँ हाँ चलो ठीक है
मिलते हैं वहाँ, ठीक है।
ठीक है भैया,
ठीक है भैया यार, आ, आप लोग रुक के खा लेना, मैं निकल जाऊंगा यार अब। ठीक है
आराम से जाना भैया।
ठीक है भैया, चलो जी बाय बाय। अभी का जो अपडेट है भाई, अभी का बहुत खतरनाक अपडेट है। मैं और किरण चंडीगढ़ आ रहे थे, फिर मैं थोड़ा आगे निकल आया। वैसे जब भी मैं manali से आया हूँ, दो बार आया हूँ, तो मेरे को ना सही रूट मिल नहीं पाता चंडीगढ़ का यार, मैप लगाता हूँ फिर भी यार मिस हो जाता है। तो एक बंदा था वो मेरे को मिला था, वो भी राइडर ही था। पहले तो मुझे लग रहा था ऐसे भाई पता नहीं कौन ही है, लेकिन अच्छा जेन्युइन बंदा था, मतलब मिडिल एज का था, पैंतालीस पचास साल का होगा, ठीक है, सरदार था। तो वो भी चंडीगढ़ आ रहा था। तो आगे हम दोनों गए तो वहाँ ना पुलिस ने बंद कर रखा था वो रास्ता, बोला कि दूसरे रास्ते से जाओ। तो मेरे को आइडिया था नहीं, मैं अंदर चलाया था काफी। तो उस बंदे ने मेरे को बताया कि भाई चलो हम एक रास्ते से चलते हैं, मेरे को पता है। मैंने कहा ठीक है भाई, सारी गाड़ियां वहीं से जा रही थी। उस रास्ते से लेके आया भाई काफी दूर तक, काफी दूर तक। बीच में ना उसने किसी को फोन भी किया था, मेरे को लगा पता नहीं किसको फोन कर रहा है, लूट तो नहीं लेगा मुझे। <laughs> अब यार अनजान आदमी के साथ तुम जा रहे हो, रात के साढ़े आठ नौ बज रहे हैं, चंडीगढ़ जा रहे हो भाई, चंडीगढ़ भी अभी एक घंटा है, उसके पीछे पीछे आप जा रहे हो। फिर और थोड़ी दूर गया, फिर से फोन आया उस, उसका जिसको उसने फोन किया था। मैंने पूछा क्या हुआ, कह रहा फोन आ रहा है। तो उसकी कहानी ये थी कि वो गया था स्पीति, और जिसके साथ वो गया था ना, मतलब कुछ बाइकर्स के साथ, वो सारे आगे निकल गए थे इसको छोड़ के। और उसकी बाइक में ना थोड़ी थोड़ी दिक्कत थी, हवा भी कम थी थोड़ी, और उन्हीं बंदों का फोन आ रहा था। तो मेरे को चला तसल्ली मिली कि हाँ भाई चलो फ्रॉड वगैरह नहीं है भाई, ठीक है, जेन्युइन बंदा है। तो ये उनसे थोड़ा झड़प कर रहा था कि भाई तुम मेरे को छोड़ के चले गए, मैं दिल्ली वाले बंदे के साथ आ रहा हूँ, मतलब कि मैं, और मैंने भी इसके साथ ही पीछे पीछे लगा रहा कि भाई चल तू। ये धीरे धीरे थर्टी फोर्टी की स्पीड में चल रहा था, जबकि मैं सेवेंटी एट्टी पे चल सकता था, लेकिन मैं इसके साथ चलता रहा चलता रहा काफी दूर तक। फिर मेरे को धीरे धीरे ऐसा लगा कि यार रात हो रही है, मुझे चंडीगढ़ रुकना है, इसके साथ ऐसे चलते रहूंगा तो यार पता नहीं कब तक पहुंचूंगा, अभी सत्तर अस्सी किलोमीटर चंडीगढ़। तो मैंने इसको बोला कि यार हम लोग बहुत धीरे चल रहे हैं, आप और तेज चलो यार थोड़ा। बोला हवा थोड़ी कम है, भरवा लेते फिर चलते हैं। फिर ये पेट्रोल पंप पे गया, मैं भी गया इसके साथ, तो वहां पे हवा नहीं मिलती। फिर मैंने इसको बोल दिया यार कि देखो मेरे को ना लेट हो रहा है, मेरे को चंडीगढ़ में ना होटल भी ढूंढना है, मेरे को जाने दो, मैं जा रहा हूँ। तो इसने भाई दबे हुए मन से बोला हाँ ठीक है चले जाओ। मतलब उसको कंफर्टेबल हो रहा था कि यार मैं था उसके साथ, बाकी उसके दोस्त चले गए थे। और मैं भी यही सोच के ना तकरीबन बीस से पच्चीस किलोमीटर तक इसके साथ चलता रहा कि यार इसके दोस्त छोड़ के चले गए, अकेला है बंदा तो इसके साथ ही चलते हैं। यार मेरे को बड़ा ना हेजिटेट हो रहा था कि यार मैं इससे कैसे कहूँ कि मैं चला जाऊँ। मैं फिर अपनी सिचुएशन सोचा यार, मैंने कहा यार ये तो पहुंच जाएगा, इसका घर चंडीगढ़ ही है, मेरा क्या होगा। फिर मैं इसको बोला कि यार मैं जा रहा हूँ यार, और इसके बाद मैं आगे आ गया। ज़्यादा से ज़्यादा बीस किलोमीटर आया होऊंगा। कुछ मुझे लड़के मिले, जो अभी लड़के थे ना वहाँ पे, जो मेरा इंस्टाग्राम वगैरह यूट्यूब वगैरह चेक कर रहे थे अभी, तो वो लड़के मिले, वो अपना ब्रेक ले, ले रहे थे, वो स्पीति से आ रहे थे। मैंने उनसे बोला कि यार तुम कहाँ तक जाओगे, एच आर बारह नंबर था, मुझे लगा हरियाणा में जाएंगे। तो उन्होंने कहा यार हम पानीपत जा रहे हैं। मैंने उनसे पूछा भाई तुम्हारे साथ ही चल लेता हूँ यार, मेरे को दिल्ली जाना है। अरे भाई चलो कोई दिक्कत नहीं है। उन्होंने अपना पूरा हिस्ट्री पूछा मेरे से, तो ये कहाँ से आ रहे हो, क्या क्या यूज करते हो, ये कितने का बैग लिया तुमने, कितने का गोप्रो लिया, सारी जानकारी उन्होंने ले ली। ठीक है, उसके बाद हम चले और तकरीबन बीस किलोमीटर आगे आके चंडीगढ़ पहुंच गए। और चंडीगढ़ शहर में ना जाके इन्होंने एक नया रूट लिया और उस रूट पे पूरा अंधेरा था, और पूरा अंधेरा होने की वजह से ना मेरे को सही से ना चलाने में दिक्कत आ रही थी। मेरे को ऐसा लग रहा था कि यार मैं जाऊं कि नहीं जाऊं, मेरा मतलब कंफ्यूज था मैं कि यार मैं जाऊं कि नहीं जाऊं, जाऊं कि नहीं जाऊं। उस अंधेरे रूट में ना मेरे को ऐसा हो रहा था बार बार, यार रहने देता हूँ, यहीं पे बुक कर लेता हूँ अपना, सुबह चला जाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है। बार बार मेरे को ऐसा आ रहा था। और वो रूट पचास किलोमीटर का था। जैसे तैसे जैसे तैसे भाई पचास किलोमीटर पार कर दिए। उसके बाद हम एक ढाबे पे रुके, हमने चाय पी, पैटीज खाई, मतलब नाश्ता किया वहाँ पे। उसके बाद थोड़ा जान में जाना है मेरे, क्योंकि हम पहुंच चुके थे अम्बाला, और अम्बाला से मिल गया था हमें जी टी रोड, और जी टी रोड पे पूरी लाइटें थी। तो लाइटें देख के ना थोड़ा मेरे को कॉन्फिडेंस आ रहा था कि यार कि लाइटें हैं, चलो दिख रहा है अब मेरे को। तो वहाँ ना दिख नहीं रहा था ना, तो मेरे को कॉन्फिडेंस आ नहीं रहा था कि यार मैं जाऊँ कि नहीं जाऊँ। और उसके बाद आते रहे आते रहे, फिर मैंने पेट्रोल भी भराया। ये बंदे एकदम बोलते थे कि भाई अब तीस किलोमीटर बाद रुकना है, अब चालीस किलोमीटर बाद रुकना है, अब पचास किलोमीटर बाद रुकना है। तो ऐसे ऐसे करते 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 हम लोग चले आए। तो अभी ये पानीपत आने वाला है, तो ये लोग अब जाने वाले हैं, तो इनसे अलविदा ले रहे थे हम। तभी आपने देखा कि भाई ये चैनल वैनल पूछ रहे थे मेरा इंस्टाग्राम वगैरह। और सबसे बड़ी चीज़ ना पता है क्या थी अभी, सबसे बड़ी चीज़ थी कि मैंने non stop, non stop का मतलब कहीं भी मतलब रात नहीं रुका, और ladakh से दिल्ली जा रहा हूँ, जो कि कुछ घंटों में हो जाएगा, दो से तीन घंटे के अंदर मैं दिल्ली पहुंच जाऊंगा। अब रात खराब हो गई है, अब कहीं और थोड़ी रुकने वाला हूँ। तो नॉन स्टॉप भाई मैं कल सुबह छह बजे से चला रहा हूँ और अभी बज रहे हैं दो, चार घंटे में चौबीस घंटे हो जाएंगे, चौबीस आवर्स की बाइक राइड हो जाएगी चार घंटे के अंदर, अगर मैं चार घंटे अभी चलाता रहा तो। ठीक है, अभी यहाँ से डेढ़ सौ किलोमीटर है मेरा घर, अगर मैं छह बजे से पहले पहुंच गया तब तो ठीक है, छह बजे तक पहुंचा तब तो चौबीस आवर्स हो जाएंगे और non stop Ladakh to Delhi एक नया रिकॉर्ड बन जाएगा Rahul Pandey vlogs पे। तो यही कुछ अपडेट है यार पिछले चार पांच घंटों का। उनके साथ था तो अस्सी नब्बे अस्सी नब्बे ऐसे ही चल रहा था, तो बिल्कुल भी ध्यान इधर उधर नहीं हो रहा था, नींद भी नहीं आ रही थी बिल्कुल। अब मैं थोड़ी स्पीड कम करके चल रहा हूँ, तो बहुत ध्यान से चलना पड़ेगा अब मेरे को, और आपसे बातें भी कर रहा हूँ तो ध्यान बातों में है, रोड पे ध्यान देना पड़ेगा, तो इसलिए कैमरा थोड़ा बंद कर रहा हूँ। तो आगे कहीं थोड़ा नॉर्मल होता है तो मैं फिर आपसे कनेक्ट करता हूँ, ठीक है।
तो फाइनली यार हम पहुंच चुके हैं दिल्ली। आप मेरी आवाज से पता लगा पा रहे होगे कि मैं कितना ज्यादा थक गया हूँ। पांग से लेके दिल्ली तक हमने राइड कर ली है नॉन स्टॉप। लगभग लगभग अभी तेईस घंटे होने को आए हैं। चार बज के सत्रह मिनट हो रहा है, छह बज के सत्रह मिनट में मैं चला था, बाईस घंटे हो गए भाई। तो पांग से दिल्ली तक का हमारा नॉन स्टॉप जो बाइक राइड था वो तकरीबन बाईस घंटे चला है। <laughs> ऐसा सोचा नहीं था यार कि मैं करूँगा, लेकिन बस फ्लो फ्लो में वो हो गया। इस वाले ट्रिप में बहुत सारे रिकॉर्ड बने हैं भाई, बहुत सारे। पहला रिकॉर्ड था हमारा सोलह हज़ार पाँच सौ फीट पे हमारी बाइक गई थी शिंकुला पास, और शाइन से किसी ने zanskar वैली अभी नहीं किया है, दो हो गया। शाइन से किसी ने उमलिंगला पास नहीं किया है अभी, तीन। और शाइन से ladakh to delhi किसी ने नहीं किया है अभी बाईस घंटे में। और शाइन से zanskar प्लस ladakh किसी ने नहीं किया है, पांच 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 रिकॉर्ड है एक ही ट्रिप में। <laughs> लगातार लगातार भाई इस ट्रिप में पांच रिकॉर्ड बन गए। देख रहे हो क्या क्या हो रहा है जिंदगी में। मेरी शाइन शाइन है भाई, शाइन ने बहुत साथ दिया भाई। लगातार बाईस घंटे से चला रहा हूँ मैं इसे, मुश्किल से एक डेढ़ घंटे का ब्रेक लिया होगा बाईस घंटों में। तो आप समझ लो कि बीस साढ़े बीस घंटे तकरीबन लगातार चली है शाइन। क्या गजब का परफॉर्मेंस है भाई, गजब का। मन इतना कर रहा है ना कि यार गाड़ी से उतर के तुरंत बेड पे लेट जाऊं। <laughs> मजा आ गया यार एकदम। बाईस घंटे में ladakh से दिल्ली, rahul pandey vlogs. किरण भाई साहब का पता नहीं भाई, किरण भाई साहब चंडीगढ़ पहुंचे कि नहीं पहुंचे। मैंने एक बार कॉल किया था, उन्होंने उठाया नहीं, दोबारा कॉल बैक भी नहीं आया उनका, तो कोई स्टेटस नहीं है। और हम अपने शहर पहुंच चुके हैं। कल फोन करेंगे किरण भाई साहब को, भैया क्या हुआ, कहाँ रह गए थे। ठीक है, तो यही सब कहानी है। अपने शहर में आ चुके हैं। अब व्लॉग्स यार धीरे धीरे आएंगे, अभी तो मैं थोड़ा रेस्ट करूंगा एक दो दिन। तो फाइनली दोस्तों मैं बस दो मिनट के अंदर पहुंच जाऊंगा अपने घर। और किलोमीटर्स हम देख लेते हैं। जब मैंने ट्रिप स्टार्ट किया था तो seventy five thousand three hundred sixty four था, अब है seventy eight thousand one hundred forty four, यानी कि टोटल सत्ताईस सौ अस्सी किलोमीटर गाड़ी चली है। और आज जब हमने स्टार्ट किया था पांग से, तब था seventy seven thousand three hundred sixty four, तकरीबन तकरीबन आठ सौ किलोमीटर आठ सौ किलोमीटर आज हमने राइड की है। ढाई सौ किलोमीटर प्लेन में और तकरीबन साढ़े पाँच सौ किलोमीटर हिली एरिया में। ड्रीम कम ट्रू हो गया। अब फेस दिखा के आपको डराना नहीं चाहता अब मैं,
vlog ऐसे ही एंड कर देता हूँ, तब तक गेट खुल रहा है। तो कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? वीडियो अगर ज़रा भी अच्छी लगी तो यार लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो यार सब्सक्राइब कर देना। वीडियो में कौन सा पार्ट आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।